अगर आपका खाना सडक किनारे ढावे जितना अच्छा है तो हर कोई उस भोजन को खाकर खुश होगा लेकिन बड़े रेस्टरॉंट में भयंकर चीज़ें परोसी जा रही है वहाँ इडली के जगा गॉल्फ बॉल बनाई जा रही है माफ कीजिए मैं ऐसी बातें इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि उनमें सुधार हो भारतिय खाने के शोकीन लोगों को भारतिय खाना पूरी दुनिया तक पहुचाना चाहिए मैं हमारे अद्भुत देश के अनूठे व्यंजनों के बारे में एक सवाल पूचना चाहता था अब जानते हैं हमारे भोजन के पीछे बहुत सारे चरित्र, इतिहास और विज्ञान मौजूद है और इस बार करोना में भोजन ने आधुनिक चिकित्सा की सीमाओं को प्रकट किया है और हर कोई अब विश्वास करने लगा है कि भोजन बेमारी से बचने की सबसे अच्छी दवा है भारत के बाहर मेरे कुछ बिजनिस हैं, कुछ रेस्टरॉंट्स हर दिन वो मुझे बता रहे हैं कि दुनिया भारती भोजन को कैसे देख रही है बहतर स्वास्त के लिए और फिर कभी-कभी क्योंकि ऐसा पहले भी हो चुका है लेकिन होता क्या है भोजन को समझाने का उनका तर्क और भूजन को समझाने का हमारा तर्क बहुत अलग-अलग है प्रोटीन, कैलरी, कार्बोहाइडरेट की बात करते हैं हम बस यही देखते हैं कि किस खाने से क्या होता है और वो भी इस तरह से हमें यह दिया जाता है कि वो कभी शिक्षा पुस्तकों के माध्यम से हमें नहीं मिलता वो हमें हमारी दादी वगहरा द्वारा दिया जाता है जो कहती हैं यह खाओ क्योंकि मैं बोल रही हूं तो ऐसी फिलोसफी जिसे समझना मुश्किल हो और वो प्राचीन ग्यान जिसे हमने अपने व्यंजनों में शामिल किया है जो प्रभावी है और लंबे समय से लोग उसका असर जानते हैं तो हम अपने भोजन को मार्किट के योग्य कैसे बनाएं क्योंकि ये भी हम शेफ्स के लिए भारतिय भोजन को बाहर ले जाने और उसे मशूर करने का अफसर है पर हम इन छोटी-छोटी कम्यों को कैसे पूरा करें और इसे असरदार कैसे बनाएं ये बहुत जरूरी है कि हम आधुनिक भाशा में बात करें वरना हम भोजन के बारे में लोगों की सोच को जल्दी नहीं बदल पाएंगे हमें आज की ही भाशा बोलनी होगी लेकिन भारतिय भोजन इसकी विविदता में कई बारी किया है ये दुनिया भर के भोजन के फैंस के लिए बहुत रोमांचक होगा अगर बस इसे ठीक से प्रस्तुत किया जाए तो लेकिन यही आप पूछ रहे हैं कि इसे प्रस्तुत कैसे किया जाए नकि केवल कैलरी जैसी चीजों की बात हो खैर बात बस कैलरी की नहीं है पर अंतर राष्ट्री अस्तर पर अगर आप महेंगे बाजारों की बारे में बात कर रहे हैं तो प्रस्तुती बहुत महत्वपूर्ण है मुझे लगता है कि हम प्रस्तुती में थोड़े पीछे हैं थोड़े पीछे नहीं, मुझे लगता है कि हम बहुत पीछे हैं, क्योंकि हमारे लिए भोजन का स्वाद जरूरी है, भोजन का पोशन जरूरी है, पर हम वाकई ये परवा नहीं करते कि रोटी रखी कैसे है, ठीक है, हम बस यही चाहते हैं कि भोजन खाने में अच्छा हो, ब एक महीने पुरानी है, पर ठीक से पेश की गई है, चीजों को देखने का उनका यही नजरिया है, तो ताजा भोजन के फाइदे लोगों को समझाना, कि भारतिय भोजन ज्यादा तर समय सिधे कड़ाई से प्लेट में आ रहा है, और उसका महत्व, मुझे लगता है कि हमें इस बारे में कुछ करने की जरूरत है, क्योंकि ये लोगों ने नहीं समझा है, और दुनिया में कई भीमारियां, विशेश रूप से मैं अमेरिकी लोगों से लगातार बातें करता रहता हूँ, बस ताजे खाने से ही आपकी सेहत को काफी फाइदा होगा, ये बहुत लोगों को ये बात समझाना जरूरी है, लेकिन साथ ही मुझे लगता है कि शायद बड़े-बड़े रेस्टरॉंट्स उनमें से कुछ ठीक हो सकते हैं, लेकिन रेस्टरॉंट्स का मेरा अनुभव पुराना हो सकता है, क्योंकि मैं 15 से 18 साल पहले की बात कर रहा हूँ, तब चीज़ें कैसी थी, क्योंकि तब से मैं रेस्टरॉंट में नहीं जा पाया, मुझे भारतिये रेस्टरॉंट में भीड़ घेर लेती है, इसलिए मैं दुनिया में कभी भी, कहीं भी नहीं जा सकता, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कुछ समय पहले की, मान लीजिए कि अमेरिक या यॉरप में आप जहां भी गए, मुझे लगता है कि लंदन थोड़ा बहतर है, लंदन में भारतिये रेस्टरॉंट्स थोड़ी बहतर क्वालिटी के हैं, लेकिन अगर आप दूसरी जगहों पर जाते हैं, खासकर अमेरिका में, अगर आप किसी भारतिये अगर वे कुछ ऐसा परोस्ते हैं, जो सड़क के किनारे ढावे पर मिलने वाले खाने जितना अच्छा हो, तो हर कोई उस भोजन को खा कर खुश होगा, लेकिन बड़े रेस्टरॉंट्स में जो परोसा जाता है, मुझे खेद है अगर आपको ये बुरा लगे तो आप में स कोई भी उदाहरण के लिए भारत में हर अच्छे होटल में जब मैं जाता हूँ, तो अंत में मैं शेफ और वहां मौझूद मैनेजर को लेक्चर देता दिखाई देता हूँ, क्योंकि दक्षिन भारत में, तमिलनाडू में मैं कह रहा हूँ, चन्ने शहर में आप इडली न बनाना जानता है, अब मैं बैंगलोर के एक प्रमुक होटल में था और मैंने देखा कि इडली सामबर भयानक है, मैंने कहा ये इडली कौन बना रहा है और वो बहुत गर्व से वो शेफ को ले आए, मैंने उससे पूछा आप कहां से हैं, वो कहता है मैं लुधियाना से आप यहीं का आदमी क्यों नहीं रखते, मैं कह रहा हूँ ऐसी सरल चीजों पर ध्यान नहीं दिया जाता, देखा जाए तो कुछ होटलों को छोड़ कर भारत में भी नाश्ते का अनुभव काफी भारतिया नाश्ता काफी खराब होता है, तो हर कोई एक क्रोजों या ब्रे प्रोटीन होता है, ये खाने का सबसे अच्छा तरीका है, दुनिया का हर शोध यही कहता है, लेकिन हम इडली की जगा गॉल्फ बॉल बना रहे हैं, और हम उमीद करते हैं कि लोग इसे खाएंगे, कोई इसे खाना नहीं चाहेगा, अगर आप दिल्ली के किसी होटल में क्योंकि अगर लोग स्वस्त रहना चाहते हैं, तो ऐसे उबले हुए खाने जिन में प्रोटीन और काब दोनों होते हैं, ऐसी चीजें खाना सबसे अच्छा है, तो मुझे लगता है कि अमेरिका में बहुत सारे रेस्टरांट मालिकों ने ये मान लिया है, कि वैसे भी कोई तरीके से करेंगे, तो ऐसा होना जरूरी है, भारतिये खाने के शौकीन लोगों को भारतिये खाने को आगे बढ़ाना होगा, भारतिये रेस्टरांट चेंज को फैलने के लिए ये एक अच्छा समय है, पर क्वालिटी होनी चाहिए, जब मैं क्वालिटी कहता हूँ, उदा ठीक है, वो मुझसे मिलना चाहते थे क्योंकि मैंने उन से आर्थिक मंच में डिजाइन के बारे में काफी बातें की थी, इसलिए वे मुझसे मिलना चाहते थे, तो आदमी, ये अमेरिकी आदमी मुझसे सरवाना भावन में क्यू मिलेगा, तब मुझे एहसास हुआ कि वो stret ना चाहते थे क्योंकि उन्होंने कहा यह एक लौती जगा है जहामें हर दिन नाश्ता करना चाहूंगा. और मैं वहाँ गया और जो भी मैंने खाया, वो पॉंगल जो उन्होंने परोसा मैं आपको बता रहा हूं, वो चन्नाई में परोसे जाने वाले पुंगल से बहतर पुंगल परोस रहे हैं। हमें यही करने की ज़रूरत है। Quality अगर आप हर तरह के खाने और खाने की किस्मों का quality उत्पादन करते हैं, तो हमारे पास इतने तरह के खाने हैं जैसे कोई भी, दुनिया की कोई भी संस्कृती इसे हरा नहीं सकती, क्योंकि अलग-अलग किस्मे, कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक कितनी किस्मे हैं, भोजन की कितनी बारी किया हैं, अगर हम इसे मैनेज करें और इसे संरक्षित करके दुनिया के सामने पेश करें, तो इसका कोई तोड़ नहीं है आप जैसे युवा लोग जिन्हें खाने का शौक है उन्हें ये करना चाहिए जो इसे सिर्फ कमाई के लिए करते हैं उन्हें लगता है कि वो कुछ भी परोश सकते हैं और बच के निकल सकते हैं जिसने एक बहुत तव आप जानते हैं इससे भारतिय भोजन बदनाम हुआ है क्योंकि हर कोई सोचता है कि भारतिय भोजन खराब है क्योंकि दुर्भागे से इसे ऐसे ही परोसा जा रहा है